जय हिंद friends, welcome to learning 360। मैं हूं अंजलि और आज हम इस वीडियो में BGDG172 के यूनिट 5 को कवर करेंगे, जिसका नाम है फैमिली एंड मैरिज। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले हम देख लेते हैं कि हमारा टॉपिक क्या-क्या रहेगा। पहला टॉपिक है हमारा nature and function of the family, जिसमें हम फंक्शन समझेंगे फैमिली का, और जो हमारा जो प्रीजुडिस फीलिंग है ना फैमिली के लिए, जो हम सोचते हैं कि जैसे अगर हम आपसे पूछें फैमिली का नाम सुन के पहले आपके मन में सबसे पहले क्या आता है? प्रोटेक्शन, लव, केयर, थोड़ा सा झगड़ा और फिर प्यार, ऐसे ही फीलिंग आता है। जितना प्रोटेक्शन होता है हम कहाँ फील करते हैं? हम घर में फील करते हैं, बाहर नहीं फील करते हैं। पर क्या ये सच में ऐसा ही है? सारे लोग के साथ ऐसा होता है? क्या वो घर पे सच में प्रोटेक्टेड है? ये हम आगे समझेंगे, ठीक है। उसके बाद हमारा आएगा फंक्शनलिज्म। देखिए कोई भी वर्ड हो जिसमें आई एज अ वर्ड जहाँ भी लगा होगा, क्योंकि अब हम सोशियोलॉजी जब स्टार्ट करेंगे तो आपको ये वर्ड बहुत बार मिलेगा, रीजनलिज्म, सेक्युलरिज्म, कम्युनलिज्म, कम्युनलिज्म, कैपिटलिज्म। तो ये आई एज एम वर्ड जहाँ लगा होता है ना, वहाँ पे वहाँ उस मत उस वर्ड का मतलब हो जाता है बिलीफ सिस्टम। जो भी आई एजम का मतलब ही है बिलीफ, विश्वास। जिसके मन में फंक्शनलिज्म की थ्योरी पर विश्वास हो वो विश्वास को फंक्शनलिज्म कहते हैं। और जो ऐसे लोग होते हैं जो फंक्शनलिज्म के सिस्टम पे या फिर थ्योरी पे बिलीव करते हैं उनको फंक्शनलिस्ट कहते हैं, ठीक है। क्या होता है ये फंक्शनलिज्म, ये हम आगे डिटेल में जब चार टॉपिक कवर करेंगे तब समझेंगे। अभी फ़िलहाल हम बस टॉपिक देख रहे हैं कि इस वीडियो में हमारा, आई मीन इस चैप्टर में हमारा टॉपिक क्या क्या रहेगा। नंबर 3 है फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव। फेमिनिस्ट से सब अवेयर है। हम लोग थोड़ा भी अगर थोड़ा विमेन के फ्रेंड्स लोग में भी अगर हम बोलते हैं कि नहीं नहीं ऐसा नहीं होता, तो चल चल फेमि-, फेमिनिज्म का झंडा नहीं गाए, पर ऐसा नहीं है। हमेशा हमेशा लड़के ही गलत नहीं होते हैं और हमेशा लड़कियां ही गलत नहीं होती, ये हम समझ चुके हैं। अभी तक अगर यहाँ तक आप आ चुके हैं चैप्टर 5 में, तो प्रीजुडिस वाला फीलिंग तो आपके अंदर से चला गया होगा, क्योंकि बहुत सारे एग्जाम्पल्स हम एक्सप्लेन किए हैं आपको। तो यहाँ आता है फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव। फेमिनिस्ट लोग वो होते हैं जो विमेन के अपलिफ्टमेंट के लिए आवाज़ उठाते हैं, उनके बारे में बात करते हैं। लाइक कभी-कभी होता है ना कि हमारा ध्यान ही नहीं जाता, या फिर आप पार्लियामेंट में भी देख लीजिएगा तो हर कोई जो रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं अपने अपने जगह से, वो अपने जगह के प्रॉब्लम को बता रहे होते हैं। तो जो विमेन की तरफ से होती हैं या फिर कोई ट्राइबल ग्रुप की तरफ से होते हैं तो अपने ट्राइबल का प्रॉब्लम उजागर कर रहे होते हैं। तो जो फेमिनिस्ट होते हैं ना, ये विमेन के अपलिफ्टमेंट के बारे में बात करते हैं। विमेन जो जहाँ पिछड़ी रह गई है, जहाँ उनको नहीं देखा जा रहा है उनके प्रॉब्लम को, उनके बारे में बात करते हैं। तो फेमिनिस्ट का क्या पर्सपेक्टिव है? पर्सपेक्टिव का मतलब होता है नज़रिया। तो उनका क्या नज़रिया है फैमिली और मैरिज को लेके, ये हम पढ़ेंगे। उसमें आता है तीन तरह के फै-, तीन तरह के फेमिनिस्ट आते हैं। एक लिबरल फेमिनिस्ट जो नंबर ए ए है, थ्री का ए पार्ट है। नंबर टू जो बी है वो सोशलिस्ट फेमिनिस्ट, और उसके बाद आता है रेडिकल फेमिनिज्म। इसको डिटेल में हम जब टॉपिक कवर करेंगे तो करेंगे। उसके बाद हमारा फोर्थ टॉप फोर्थ टॉपिक है फेमिनिस्ट स्टडीज़ ऑफ फैमिली। देखिए फैमिली को जनरली जो पढ़ना था वो हम लोग पढ़ लेंगे, ठीक है। उसके बाद हम आएगा, उसके बाद आएंगे कि फेमिनिस्ट फैमिली को किस तरह से पढ़ते हैं, उनका क्या थ्योरी है, वो क्या कहते हैं, फैमिली का डेफिनेशन उनके नज़र में क्या है। उसके बाद हमारा है उसका सब टॉपिक है critic of mainstream research. Critic क्या होता है, जैसे हो कभी एग्जांपल समझिए कि कभी कभी होता है ना, हम जितनी बार भी अच्छा खाना बनाने का कोशिश करें या किसी को कुछ खुश करने का कोशिश करें, वो इंसान कुछ ना कुछ नुक्स निकाल ही देता है। या फिर आप समझिए तो कभी-कभी होता है, किन्हीं किन्हीं का आदत होता है खाना खाने के बाद हमेशा नुक्स निकालने का, थोड़ा तीखा रह गया, थोड़ा ना नमक तेज़ था, थोड़ा ठीक हो सकता था। तो ऐसे जो लोग होते हैं ना, जो नुक्स निकालते हैं, जो कमी निकालते हैं, वो होते हैं क्रिटिक्स, ठीक है। तो क्रिटिक्स का मतलब होता है जो कमी रह गया उस कमी को उजागर करना, उस कमी को हाईलाइट करना। तो जो फेमिनिस्ट हैं, फेमिनिस्ट जब फैमिली को पढ़ती हैं तो वो बताती हैं कि जो मेन स्ट्रीम रिसर्च रहा है ना फैमिली का, उसमें क्रिटिक्स क्या रहा, क्या लूप होल्स रहे, क्या क्या पार्ट था जिसको छोड़ दिया गया, जिसको नज़रअंदाज कर दिया गया, ठीक है। उसके बाद हमारा है टॉपिक बी, जिसमें हम दलित फेमिनिस्ट को पढ़ेंगे। दलित क्या होते हैं? अनटचेबल्स, जो बोलते हैं ना, अभी तो फ़िलहाल अनटचेबिलिटी नहीं है अकॉर्डिंग टू आर्टिकल, आप बताइएगा कमेंट में अनटचेबिलिटी किस आर्टिकल के तहत बैन किया गया है, ठीक है। ऑप्शन चलो दे देते हैं, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, ठीक है, इस तीनों में से है। तो चलिए टॉपिक पे आते हैं फिर। दलित दलित फेमिनिस्ट जो होते हैं वो फैमिली को किस तरह से स्टडी करती हैं वो बताते हैं, उसमें हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। तो दलित वर्ड क्या है ये उस अच्छा टॉपिक जब आएगा तो कवर करेंगे। फिलहाल आप इतना समझिए कि हम लोग हम गवर्नमेंट तो बना चुकी है, गवर्नमेंट तो बहुत सारे रूल बना चुकी है, लॉ बना चुकी है कि कोई भी जाति के आधार पे कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा, किसी के साथ आप तुच्छ व्यवहार नहीं कर सकते, किसी को पहले जो सिस्टम था टेम्पल्स में नहीं एंट्री मिलता था, बहुत बहुत बुरा दशा रहा है, तो वो सबको अब हट हट चुका है। पर फिर भी अभी भी हमारे मन में ना, हाँ हमारे मन में, आप सोच रहे होंगे कि नहीं मैम मेरे मन में तो नहीं है, पर नहीं हमारे मन में है, कहीं ना कहीं वो है, क्योंकि कुछ सोशलाइजेशन अब अंदर से इतना इनबिल्ट हो जाता है ना हमारे अंदर बचपन से कि उसको निकालना बड़ा मुश्किल हो जाता है। इसीलिए मेरा पर्सनल व्यू है ना कि बच्चों बच्चे जो होते हैं ना उनका सोशलाइजेशन बहुत अच्छे से होना चाहिए, क्योंकि जो वो वैल्यूज़ बचपन में इनबिल्ट कर लेते हैं ना वो बाद में भी आप उसको बदल नहीं सकते। अगर वो बचपन में ये बात बच्चा सीख गया ना कि चीट करना गलत है, वो कभी चीट नहीं कर पाएगा, वो कभी बेईमानी नहीं कर सकता अपने लाइफ में। और इन केस अगर किसी प्रेशर में आके कर भी लिया ना तो वो उसका अंदर का जो मन है ना, वो उसको जीने नहीं देता। क्योंकि आप दुनिया से भाग सकते हैं, अपने अंदर बैठा जज से नहीं भाग सकते। वो आपको बार बार सजा के तौर पे उंगली उठा रहा होता है, क्योंकि उसके अंदर वो इनबिल्ट कर चुका है। तो कुछ चीज़ हमारे बचपन में जो इनबिल्ट हो जाता है ना, वो कभी नहीं निकलता। इसलिए बच्चों का सोशलाइजेशन बहुत अच्छे से होना चाहिए। जब आप पेरेंट्स बनिए तो बच्चों के सामने क्या कर रहे हैं ध्यान दीजिए, क्योंकि वो जो सीख लेंगे फिर वो नहीं बदला जा सकता। तो टॉपिक हमारा है जो फेमिनिस्ट मेन फेमिनिस्ट क्रिटिक पे, उसको हम डिटेल में बताएँगे कि हम ये बात आपसे क्यों बताएँ, क्यों बोले कि नहीं हम भी अभी तक से नहीं बदले हैं, थोड़ा ना थोड़ा हमारे अंदर भी रह गया। एग्जाम्पल से बताएँगे जब टॉपिक आएगा तो। उसके बाद हमारा जो टॉपिक है, topic chapter topic five, domestic violence undermining family as a safe haven. ये बात अजीब लगता है ना, घर को जब घर में हम लोग देखते हैं कि हमारा सेफ हेवन की तरह है, पर घर में भी बहुत सारा टॉर्चर, बहुत सारा वायलेंस, सेक्सुअल हैरेसमेंट, सब कुछ घर पे भी होता है। आप सोचोगे सच में घर पे होता है? किन्हीं लोगों का मुंह बंद रहता है, कुछ लोगों का बात हाईलाइट हो जाता है। तो हम लोग जब टॉपिक आएगा तो बताएंगे। उसके बाद हम समझेंगे, टॉपिक हमारा सिक्स है, डेफिनेशन क्या होता है मैरिज का, मैरिज का डेफिनेशन क्या है और मैरिज का मतलब क्या होता है। हर किसी के अलग अलग पर्सपेक्टिव से मैरिज का डेफिनेशन है, पर क्या जितना सुंदर सुहाना मैरिज लगता है, क्या सच में उतना मैरिज है? क्या मैरिज हम लोग के लाइफ में खुशी से भर देता है? सबके लाइफ में होता है ना, आता ही है। बच्चों के मन में नहीं होता, छोटे बच्चे बोलते हैं नहीं हमको शादी नहीं करना, मेरे को मम्मी का छोड़, मम्मी का घर छोड़ के नहीं जाना, नहीं मैं नहीं करूँगा शादी। बट एक एज आता है ना जब जब आपके सारे फ्रेंड्स बिजी हो जाते हैं, आपके सारे फ्रेंड्स इंडल्ज हो जाते हैं अपने अपने लाइफ में, लाइफ पार्टनर के साथ, तब आपको लगता है कि चलो कोई झगड़ा ही करने वाला तो चाहिए, होना चाहिए। तो जो भी हो, पर जितना सुहाना लगता है उतना सुहाना ही होता नहीं, सबके लाइफ में तो नहीं होता, कुछ एक्सेप्शनल है। और यहाँ पे हम अच्छे वाला बात तो कर नहीं रहे, क्रिटि-, क्रिटिक्स की तरह से पढ़ रहे हैं ना, क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, मतलब जो कमी रह गया, कमी देखेंगे तभी तो हम उसको ठीक करेंगे। और हम लोग तो हैं नेक्स्ट सिटीज़न। तो हम उसके बाद हमारा था नेक्स्ट सिटीज़न, क्या लगभग सिटीज़न हो ही चुके हैं। फॉर्म्स ऑफ मैरिज, कितने तरह का मैरिज होता है। जनरली हम लोग के दिमाग में मैरिज का मतलब क्या होता है, एक लड़का और एक लड़की शादी कर रहे हैं, यही आता है ना दिमाग में मैरिज का मतलब। पर वही है क्या मैरिज? एक लड़का और एक लड़की सच में लड़की लड़की नहीं होती क्या लड़का लड़का नहीं होता? ये बहुत लड़का और एक लड़की शादी नहीं करते हैं। हाँ बोलेंगे मैम क्या बोल रही हैं ये, द्रौपदी का बात क्यों कर रही हैं, महाभारत के टाइम पे चला गया। नहीं नहीं, अभी भी है, है बताएंगे। टॉपिक एट हमारा फेमिनिस्ट थ्योरी ऑफ मैरिज। देखिए अभी कुछ देर पहले फेमिनिस्ट लोग जो थी वो फैमिली को पढ़ी हैं, फैमिली को क्रिटिसाइज़ की हैं, उसके बाद अब मैरिज को भी क्रिटिसाइज़ करती हैं कि मैरिज का कहाँ लूप होल्स है। उसके बाद हमारा लास्ट टॉपिक रहेगा डाइवोर्स, और फाइनली फिर कंप्लीट हो जाएगा। तो पहला टॉपिक हमारा जो है nature and function of the family, उसको समझते हैं।
फैमिली, देखिए फैमिली हर किसी के आम, हम सोशियोलॉजी के जब B S O C one hundred two का एक सब मतलब एक इंट्रो किए थे, उसमें हम एक एक्सप्लेन किए थे। हालांकि जब ये बुक हमारा कंप्लीट हो जाएगा तो फिर हम स्टार्ट करेंगे B S O C one से लेके फिफ्टीन तक है बुक्स, बहुत सारा पंद्रह बुक्स हैं, बहुत सारा टॉपिक है मतलब उसमें जो आप इसको फिर आपको समझ आएगा कि ये पढ़ने के बाद आप जब वो पढ़ेंगे तो लगेगा हाँ हाँ कुछ कुछ से किसी किसी चीज़ से हम रूबरू हो चुके हैं पहले ही। तो nature and function of the family में समझेंगे कि नेचर क्या होता है। ये यूनिवर्सल यूनिवर्सलिटी का बात करता है। यूनिवर्सलिटी का मतलब क्या होता है? यूनिवर्सल होना मतलब कि हर जगह होना। ऐसा कोई जगह नहीं होता जहाँ पे आपको फैमिली नहीं मिलेगा। अब फैमिली का मतलब हमेशा ये नहीं होता कि मम्मी पापा के साथ आप बच्चे जो रह रहे होते हैं या फिर एक हस्बैंड वाइफ जो फैमिली बना के रह रहे होते हैं वो फैमिली। फैमिली बहुत तरह का होता है, एक इंस्टीट्यूशन की तरह है, एक इंस्टीट्यूशन ही बोल सकते हैं आप उसको। जब कोई एक ही पर्पज़ से रहते हैं म्यूचुअल बेनिफिट के लिए आपस में, उसको हम क्या कहते हैं? फैमिली कहते हैं। तो ये एक यूनिवर्सल है। कभी-कभी बोलते हैं ना, कभी-कभी एक ऑफिस में भी बहुत लोग काम कर रहे होते हैं तो उनका म्यूचुअल बेनिफिट होता है कंपनी को ग्रो करना, कंपनी को बढ़ाना। तो उनका जो बेनिफिट, उनका जो गोल है वो एक है और दोनों एक दूसरे से म्यूचुअल बेनिफिट ले रहे हैं। म्यूचुअल बेनिफिट कैसे ले रहे हैं? जो एम्प्लॉयज़ हैं वो उनको काम दे रहे हैं, जो ओनर है, और ओनर जो है उनको सैलरी दे रहे हैं, तो दोनों ही अपने अपने बेनिफिट के लिए रह रहे हैं, तो वो भी एक फैमिली की तरह रह रहे हैं, ठीक। तो यू, आपको फैमिली जो है आपको हर जगह दिखेगा। पर क्या इतना ही सुहाना होता है फैमिली? सब कुछ अच्छा होता है? नहीं। सेकंड टॉपिक हमारा है प्रोवाइड सोशलाइजेशन। पर यहाँ पे हम ज़्यादा जो बात करेंगे ये घर घर गृहस्थी के बारे में बात करेंगे। जो सोसाइटी में जो फैमिली है ना, हर घर पे जो फैमिली होता है, कहानी घर घर की वाला, उसके बारे में बात कर रहे हैं। प्रोवाइड सोशलाइजेशन, जो हम लोग को सोशलाइजेशन प्रोवाइड करता है। सोशलाइजेशन क्या होता है ये पहले हम टॉपिक में कवर कर चुके हैं, एक बार शॉर्ट में समझते हैं कि सोसाइटी जो हम लोग को सिखा रही होती है ना, किस तरह से सामाजिक बनना, किस तरह से रहना चाहिए। मतलब अभी एक इंसान जो होगा कि वो मतलब आप अगर सोचेंगे एक, एक लड़का है, इमेजिन करके देखिए, एक लड़का है, उनका शादी हो गया और शादी होने के कारण, शादी होने के बाद उनकी माँ जो है, बूढ़ी माँ काफ़ी बूढ़ी हो गई है, तो उनको जस्ट धक्के मार के निकाल नहीं देंगे, कभी नहीं निकालेंगे। क्यों नहीं आप बोलेंगे नहीं मैम निकाल देते हैं, निकालेंगे पर वो ना हाईलाइट होके नहीं निकालेंगे, वो छुप छुपा के निकालेंगे, वो निकालना भी है क्योंकि उनको समाज का डर है। तो कुछ चीज़ होता है ना जो हम लोग को समाज सिखाती है कि क्या अच्छा है क्या बुरा है, क्या करेंगे तो आपको समाज एक्सेप्ट करेगा, क्या करेंगे तो आप समाज आपको एक्सेप्ट नहीं करेगा। ये होता है सोशलाइजेशन, जो हम लोग को सिखा रही होती है कि किस तरह से आपको बिहेव करना है, एक लड़की होने पर आपको किस तरह से बिहेव करना है, एक लड़की होने पे किस तरह से बिहेव करना है, एक मदर होने पे आपको किस तरह से बिहेव करना है, एक पत्नी का क्या कर्तव्य है, एक पति का क्या कर्तव्य है, वो सब कुछ पहले से हम लोग को सिखा के रखती है, जो हम लोग की ज़िंदगी में ना एक दीवार बना के रख देती है, जो हमको उससे बियॉन्ड सोचने ही नहीं देती, क्योंकि हमको पता है ना समाज तो ये चाहता है ना, समाज के खिलाफ कैसे जाएंगे, क्योंकि समाज तो फिर जीने नहीं देगा। तो ये है सोशलाइजेशन जो हम लोग को फैमिली से सबसे पहले सीखने को मिलता है, क्योंकि जिसका जिस तरह से का फैमिली होता है ना, वो वैसा ही सीखता है। अगर उसके फैमिली में वो देख रहा है कि विमेन जो है ज़्यादा ऊपर नहीं जाती या विमेन को पढ़ने लिखने नहीं दिया जाता, तो गारंटी है जब बड़ा होगा तो होप सो उसमें बहुत प्रोबेबिलिटी है कि उसके अंदर पैट्रियार्की बड़ा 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 पूरा होगा। वो नहीं जाएगा, वो भी अपनी बेटी को नहीं उतना आज़ादी देगा, वो अपनी वाइफ को नहीं देगा उतना आज़ादी, क्योंकि वो देखा है अपनी मम्मी और बहन को। तो ये सब चीज़ हम कहाँ से सीखते हैं? अपने घर से ही सीखते हैं। अब यही नहीं है कि सब कुछ हम लोग बुरा ही सीखते हैं, कुछ कुछ अच्छा भी सीखते हैं। अगर आपके फैमिली में कुछ अच्छा चीज़ देख रहे हैं आप, तो गारंटी आप इक्वालिटी देख रहे हैं तो आप भी इक्वालिटी स्प्रेड करेंगे, आप भी आगे जाएंगे तो आपके दिमाग में भी लगेगा कि नहीं, लड़कियों को भी उतना ही अपलिफ्टमेंट मिलना चाहिए, लड़की भी हम लोग से कम नहीं है। और कहाँ कम है, सच बताइए। अभी तो सियाचिन में एक, आप नाम बताइएगा, मेरे को अभी फ़िलहाल नाम याद नहीं है, कमेंट में नाम बताइएगा। अभी सियाचिन ग्लेशियर, सियाचिन में जो अभी एक फीमेल को नियुक्त किया गया है, पहली वुमेन है जो आर्मी के तौर पे नियुक्त हुई है। उसके बाद आता है हमारा सपोर्ट और लव प्रोटेक्शन। ऑब्वियसली फैमिली से हम लोग को सपोर्ट मिलता है, लव मिलता है, प्रोटेक्शन मिलता है। कहीं भी भूले भटके घर पे आ जाते हैं, घर पे आके फिर, फिर वो मान ही जाते हैं सारे लोग, है ना। फैमिली मतलब कितना भी मार पड़े, डांट पड़े, उसके बाद आप थोड़ा सा मुंह फुला के रहते हैं, फिर मम्मी लोग आके मना ही लेती हैं। इगैलिटेरियन है क्या? घर पे इक्वालिटी है। इगैलिटेरियन का मतलब है इक्वालिटी। क्या सबको समान प्रोटेक्शन मिलता है? आप सोचेंगे हाँ मैम बिल्कुल, हम लोगों को तो मिलता है, पर क्या आप पूरे सोसाइटी को रिप्रेजेंट करते हैं? अगर आपको मिलता है इसका मतलब क्या पूरे सोसाइटी को मिलता होगा? कहीं भी जहाँ भी जाते हैं क्या सब जगह एक ही, एक ही प्रोटेक्शन है, एक ही, एक ही रूल है बेटे के लिए और बेटियों के लिए? नहीं, नहीं है। आपको मिल रहा है, आप लकी हैं, पर ज़रूरी नहीं कि सबको मिल रहा है, और ना ही कि आपको और हमको मिल रहा है इसका मतलब हम पूरे सोसाइटी को रिप्रेजेंट तो कर नहीं रहे हैं। और यहाँ हम, हम आपके और हमारे बारे में तो पढ़ नहीं रहे, हम किसके बारे में पढ़ रहे हैं? हम पूरे होल होलिस्टिक सोसाइटी के बारे में पढ़ रहे हैं ना। तो हम सोसाइटी का मेजॉरिटी पार्ट जो है उसके बारे में पढ़ रहे हैं। तो आप, अगर आपके साथ ऐसा नहीं हो रहा तो ये मत सोचिएगा नहीं मैम हमारे साथ तो ऐसा नहीं होता, पर नहीं, क्योंकि ये जो बुक्स बना है ना, देखिए IGNOU का बुक्स बहुत अच्छा बुक्स है, क्योंकि ये बुक को एक, एक जन लिखते नहीं है, बहुत सारे ऑथर लोग लिखते हैं, बहुत सारे प्रोफेसर लोग मिलके एक बुक को लिखते हैं। बहुत डिटेल में स्टडी किया जाता है, बहुत डिटेल में रिसर्च किया जाता है, क्योंकि IGNOU भी जानते हैं कि बच्चे आएंगे तो नहीं, तो बुक्स को इस तरह से डिज़ाइन किया जाए कि बच्चे और टीचर में गैप कम रहे, ठीक है। तो IGNOU का बुक्स को अंडर एस्टिमेट मत कीजिएगा। और मेरा ये पर्सनल रिकमेंडेशन होगा कि बुक्स जो आप ऑनलाइन एडमिशन के री, री एडमिशन के बाद जो ऑनलाइन बुक लेते हैं ना, ऑनलाइन ना लेके हार्ड कॉपी मंगवाइए, घर पे मंगवाइए, बुक्स को सामने रख के पढ़िए। तो इसमें तो हम सारा सारा टॉपिक जो छोटा छोटा डिटेल उसको नहीं, उसको ऐड नहीं किए, लिखे नहीं है, पर हम एक्सप्लेन सब कुछ करेंगे। मेरे ये वीडियोस देखने के बाद जब आप बुक खोलेंगे तो आपको समझ में सब कुछ आ जाएगा। शायद ही कोई टॉपिक रहेगा जो आपको नहीं समझ में आएगा, तो टेंशन मत लीजिए, पर बुक्स अपने साथ रखिए।
तो इगैलिटेरियन वाला जो कंसेप्ट आता है, हर घर में इक्वालिटी नहीं है। कहीं बहुत ऐसा घर है जहाँ पे लड़कों को अलग तरह से लड़कों का पूजा होता है, लड़कियों का अलग तरह से पूजा होता है according to their social norms, समाज के नॉर्म्स के हिसाब से, ठीक है। अब आप सोचेंगे कि पैट्रियार्की हर जगह तो हर जगह तो एक होना चाहिए, नहीं, किसी किसी जगह पे ऐसा भी है ना जहाँ पे जो डाउरी है, डाउरी हम लड़कियों को तो डाउरी दिया जाता है, है ना, पैसा दहेज के नाम पे दे के फिर विदा कर दिया जाता है, फिर उनका घर पे कोई राइट वाइट नहीं होता। और सरकार बना भी दी है रूल कि नहीं नहीं आप ले सकते हैं, आप पैसा ले सकते हैं अपने पापा का, जो बोलते हैं ना, जो क्या कहते हैं, जो पापा लोग पापा के डेथ होने के बाद जो उनका इनहेरिटेंस वाला जो पैसा होता है, ज़मीन जायदाद पे जो हक होता है बेटियों का भी, वो ले सकते हैं, पर जनरली लड़कियां लेती नहीं, क्योंकि लेने के बाद फिर उनका जो मायके से जो लव वो होता है वो छूटने का होता है, तो वो लोग नहीं लेती हैं, जनरली नहीं लेती हैं, ठीक है। तो इक्वालिटी नहीं है, लड़कियों को क्या दिया जाता है दहेज, और लड़कों को क्या दिया जाता है ज़मीन से, ज़मीन का हमारा वारिस होता है ना, हम अपनी बेटी को क्या देंगे, दहेज दे के विदा कर देंगे, और अपने बेटे को क्या देंगे, जो भी हम कमाए हैं उनके नाम करके चले जाएंगे। तो इनहेरिटेंस पे किनका property of inheritance, property of inheritance word ही हम भूल जा रहे थे उस टाइम से। प्रॉपर्टी ऑफ इनहेरिटेंस पे किनका हक होता है, बेटों का, और डाउरी पे किनका हक होता है, बेटियों का। हम तो बोलते हैं अब लड़कियों को डाउरी मत दीजिए, दहेज मत दीजिए। लड़के भी क्लेम करें कि ना भाई मेरे को बेटी का दहेज नहीं चाहिए, अब दहेज मत दीजिए, लड़कियों का प्रॉपर्टी में नाम अच्छा से होना चाहिए, आप उस टाइम दीजिएगा। और जब प्रॉपर्टी ऑफ इनहेरिटेंस आप मिलने लगेगा ना, मिलता तो ऐसे है ही, पर ये ज़्यादा अगर हो जाएगा ना, अगर हम लड़के भी ये सोचने लगे कि नहीं हमको दहेज नहीं लेना है पर हमको हक लेना है, और हक जब मिलेगा ना, आप जब हक ले रहे होते हैं ना, क्योंकि जब आप पे कोई हक दिया जाता है, मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी, रिस्पॉन्सिबिलिटी राइट दिया जाता है, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आता है। पर जब आप बोलेंगे कि नहीं इस घर पे हमारा भी हक है, मतलब थ्रू आप थ्रू your wife, आप वाइफ के थ्रू बोलेंगे कि आपके ससुराल में आपका प्रॉपर्टी पे हक है, तो गारंटी है कि आपके सास ससुर का देख देखभाल करना भी आपका हक बनेगा। और जब आप ऐसा सोचेंगे तो लड़कियों के ऊपर जो रहता है ना कि बेटी तो पढ़ाया धन है, ये सिस्टम ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि पता है कि मेरी बेटी भी मेरा देखभाल करेगी और बेटा भी देखभाल करेंगे। तो बेटी पढ़ाया धन नहीं है, बेटी हमारी ही धन है, ठीक, बस आप रखिए तो हमारे बना के। उसके बाद हमारा आता है क्रिटिक। क्रिटिक में देखेंगे कि फंक्शन और फैमिली को किस तरह से क्रिटिकली एनालाइज किया जा रहा है। बहुत सारा क्रिटिक्स है इसका। जिस तरह से फैमिली दिख रहा होता है, प्रोटेक्शन हर जगह नहीं दिखता है, हर जगह नहीं है। बहुत सारा सेक्सुअल हैरेसमेंट तो घर से ही स्टार्ट हो जाता है, बच्चे बाहर बाहर, बाहर प्रोटेक्टेड रहते हैं पर घर पे उनके साथ सेक्सुअली हैरेस किया जाता है। बहुत लोग होते हैं, कभी-कभी उनके फादर होते हैं, ब्रदर होते हैं, कज़न्स होते हैं, आसपास के कुछ रिलेटिव्स होते हैं। बहुत बार हम तो आप, आप कोई लड़की से ना, कोई भी लड़की से ना आप कभी उतना उसका ट्रस्ट जीत के देखिए। हम 98% लड़कियों का गारंटी लेते हैं कि कहीं ना कहीं वो अपने लाइफ में ना किसी क्लोज्ड वन के साथ सेक्सुअली हैरेस हैरेसमेंट वाला फील की ही होगी, करती ही है जे। पर आधी लोग मुंह बंद कर देती है, भूल के रह जाती है, क्योंकि उनके फैमिली का भी बात होता है, फैमिली के इज्जत का भी बात होता है, वो बताना नहीं चाहती हैं। और कभी-कभी हम उन लोग का मुंह भी बंद कर दिया जाता है कि किसी से कहना मत। तो ये हमारे ना फैमिली का डार्क साइड है, मतलब ना, welcome to my dark side, जो बहुत गंदा पार्ट है, जो सिक्का का दो साइड की तरह है, जो दो कॉइन का जो दो पहलू होता है ना, हम लोग को बस एक साइड, अगर आपके पास एक सिक्का रखा है तो आपको बस एक साइड ही दिखेगा, पर पलट के देखिए उसका दूसरा भी पार्ट है। उसके बाद आता है हमारा difference in access to resources. Resources में भी इक्वली सबको नहीं मिलता। बहुत बार होता है कि बेटियों को थोड़ा मोड़ा खाना, मतलब खाना पीना भी हो तो थोड़ा जो न्यूट्रिशनल डाइट होता है ना, बेटों को ज़्यादा मिलता है। तो क्योंकि अज्यूम किया जाता है, हम तो अपने स्कूल टाइम में जब पढ़े हैं ना, तो हम देखे हैं कि बहुत सारी लड़की थी जो हिंदी मीडियम में पढ़ती थी। हम लोग का स्कूल जो था इंग्लिश मीडियम हिंदी मीडियम दोनों था, तो बहुत सारे क्लासेस के लड़के होते थे जिनकी बहन हिंदी मीडियम में पढ़ा करती थी और लड़के इंग्लिश मीडियम में पढ़ते थे। क्यों अज्यूम किया जाता है लड़की को इंग्लिश मीडियम पढ़ा के क्या करना है, लड़की को तो शादी हो जाएगा फिर तो चली जाएंगी। पर हम आपको नेक्स्ट स्लाइड में दिखाएंगे कि लड़कियों का शादी हो जाने के बाद वो चली जाती है, बस वो उनका चूल्हा चौका ही काम नहीं है। आप उन पर विश्वास करके देखिए, उनको पढ़ा के देखिए, सेम रिसोर्सेज दे के देखिए। पर हाँ, कुछ कुछ लड़कियाँ होती है क्योंकि वो भी इस कारण से कि सोचती है कि मेरा घर वर होगा और घर गृहस्थी संभालेंगे, इस रीज़न से, क्योंकि उनको उनको सोशलाइजेशन उस तरह से हुआ है। तो इसके पीछे भी कहीं ना कहीं हमारा समाज ही बहुत मेजर रोल प्ले कर रहा होता है। तो एक्सेस जो होता है, आप इस पिक्चर में देखिए, कौन सा पिक्चर, जो बेल्ट वाला पिक्चर है ना, बेल्ट वाले के लेफ्ट साइड वाले पिक्चर में देखिए। देखिए हम अपने उंगली से तो बता नहीं सकते कि यहाँ पे देखिए, उसमें देखिए बेटों को, बेटे को, उसका बेटा है, बेटों को क्या पिलाया जा रहा है, दूध पिलाया जा रहा है, और बेटी अपना चुपचाप बैठी हुई है, ठीक। बेटे पे ज़्यादा, अब आप सोचेंगे मैम वो छोटा बच्चा है, वो बड़ी हो चुकी है, पर नहीं, ऐसा बहुत ऐसा घर है जिसमें आप देखेंगे कि बेटे को बोला जाता है कि छोड़ो ना, भाई है, वो बाहर जाता है, उसका, उसको तो वही ना तुम्हारा रक्षा करेगा। पहले से ही बता दिया जाता है, रक्षाबंधन वाला जैसा जो है कंसेप्ट, मतलब भाई ही रक्षा करेंगे, बहन रक्षा कहाँ कर सकती है, बहन तो पहले ही इन्फीरियर है ना, तो पहले ही दिमाग में बिठा रखे हैं, कुछ कल्चर्स के थ्रू भी बिठा रखे हैं। आप अगर जब ये बुक कंप्लीट कर लेंगे ना तो आपको छोटे-छोटे जगह पे दिखेगा कि किस तरह से ना हम लोग में बांटा जाता है, बहुत और बहुत प्यार से, बहुत प्यार से आपको बताया जाता है कि आप इन्फीरियर हैं, और आप बहुत प्यार से उसको एक्सेप्ट भी कर लेती है कि हाँ हम इन्फीरियर हैं।
उसके बाद हमारा जो टॉपिक है difference in access to resources के बाद tools, violence and discrimination to maintain integrity, status, power and honour. जो कभी-कभी ना वुमेन को कंट्रोल करने के लिए डिस्क्रिमिने डिस्क्रिमिनेशन तो फील करती है, तो उनको कंट्रोल करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, वायलेंस का वायलेंस का इस्तेमाल करते हैं। वायलेंस करता कौन है? मेल पर्सन, लड़कियों पे कि बाहर मत जाना, यहाँ मत जाना, ज़्यादा पढ़ने का ज़रूरत नहीं, ये ड्रेस पहनने का ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि वो अगर जाती हैं उनके बॉडी से, उनके उनके थ्रू आपके घर का इंटीग्रिटी, आपके घर का जो स्टेटस है वो रहता है। अगर कि कोई लड़का कोई लड़का अगर रेप करके आ गया है तो उतना इज्जत का इज्जत नहीं डूबता, उतना इज्जत सच में नहीं डूबता समाज का। हम ये कह रहे हैं, ख़राब लग रहा होगा कि ये फैक्ट मैम नहीं है, पर सच में उतना नहीं डूबता। बहुत बार ऐसा होता है कि क्योंकि अब रहता ना कि लड़के, बुरा तो लड़के की है ना, रेप तो लड़का की है, पर अगर किसी लड़की के साथ हो जाए तो शायद ही समाज उसको एक्सेप्ट करेगा, समाज सिंपैथी दिखाएगा, पर उससे शादी करना मुश्किल है। हम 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 देखें, मतलब बहुत रेयर आपको पीसेस मिलेगा, मतलब रेयर पर्सन मिलेंगे जो बोलेंगे कि हाँ एक रेप रेप वाली विक्टिम है, उनसे शादी कर लिया जाए, उनको भी, उनका कोई गलती ही नहीं है। और अब तो भाई नया ट्रेंडिंग चला है कि रेप के बाद तुमको ज़िंदा ही नहीं छोड़ते हैं, तो शादी करना तो दूर का बात है। तो पावर और ऑनर को बचाने के लिए क्या करते हैं, जो मेल पर्सन होते हैं उन पर उन पर वायलेंस करते हैं और उनको कंट्रोल करने का कोशिश करते हैं। लड़कों को आज़ादी है रात तक घूमने का, बेटियों को आज़ादी नहीं है। बेटी को रोक दिया जाता है, तू कहाँ जाएगी बाहर, तुमको जाने का ज़रूरत नहीं है, आप मेरे को जाने दीजिए ना, आराम से हम घूम पाएंगे, आप बस बेटे को घर पे रख लीजिए, उन्हीं के कारण तो हम असुरक्षित हैं, आप मेरे को बाहर जाने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगा। पर नहीं, उन्हीं को छोड़ दिया जाता है और लड़कियों को ही घर में बंद कर दिया जाता है। ठीक है, यहाँ देखिए उसके बाद हमारा आता है कुछ पिक्चर्स आप देख सकते हैं कि वायलेंस का पिक्चर एक दिखाया, बेल्ट वाला पिक्चर है, दूसरा एक पेड़ से जो दो, एक मेल पर्सन और उनकी जो उनकी एक लड़की बंधी हुई है, ये गांव में वगैरह ज़्यादा दिखा देखा जाता है कि उनको बहुत ह्यूमिलेट किया जाता है कि मतलब अगर कोई दूसरे कास्ट में कर ली या फिर इंटर कास्ट मैरिज हो गया, या फिर अब उनके बोलते थे कि लड़की उसके समाज समाज में नाम हंसवा देंगे, किन के किन्हीं किन्हीं के पापा सुसाइड कर लेते हैं बेटी अगर बाहर शादी कर लेती है तो, तो वो वो, वो उनके बेटी के कारण वो शादी, वो बेटी के कारण वो ये नहीं किए, सुसाइड नहीं किए हैं, सच में बेटी के कारण सुसाइड किए हैं क्या? मान लीजिए एक लड़की है, वो शादी कर लेती है बाहर दूसरे कास्ट में जाके, ब्राह्मण है, ब्राह्मण होकर शादी कर लेती है, चलिए किसी अनटचेबल, मतलब अनटचेबल तो वर्ड ये बोलना ही नहीं है, किसी छोटे कास्ट में, या फिर मान लीजिए कोई कॉबलर है, उसे शादी कर लेती है। उसके पापा अब अपने आप को हैंग कर लिए हैं। तो do you think कि उनके हैंग करने का कारण उनकी बेटी है? नहीं, हमारा समाज है। वो समाज उनको पहले से बता के रखा है, अब आपकी बेटी शादी कर ली है तो आपको समाज में जीने का, इज्जत से जीने का अधिकार नहीं है, ये समाज बताया है। तो उनके हैंग करने, उनके सुसाइड करने के कारण भी हमारा समाज का गंदा सोच है, ना ही कि उनकी बेटी, क्योंकि उनके अंदर वो बैठा। अगर वो सोच लेंगे ना कि कोई बात नहीं है, कोई बड़ा बात नहीं है, सब इक्वल है, मेरी बेटी शादी की भी है तो इसमें मेरा इज्जत नहीं जाता है, हम उसको एक्सेप्ट करते हैं, तो कभी उनको सुसाइड का नौबत नहीं आएगा, कभी वो डिप्रेस नहीं होंगे। उसके बाद हमारा दूसरा टॉपिक आता है फंक्शनलिज्म। फंक्शनलिज्म बताए हैं कि आईएसएम वर्ड जो होता है बिलीफ सिस्टम पे होता है एग्जैक्टली। तो फंक्शनलिज्म क्या होता है कि फंक्शनलिस्ट फंक्शनलिस्ट वो होते हैं जो फंक्शनलिज्म की थ्योरी पे बिलीव करते हैं, और ये वो बिलीव, ये इनका बिलीफ ये है कि हमारा जो समाज है, हमारे समाज में जो भी प्रावधान बनाया गया है कि लड़कियों को शादी करने के बाद घर का काम करना चाहिए, लड़कों को बाहर जाके ऑफिस का काम करना चाहिए, ये सबके पीछे कुछ रीज़न है। और ये फंक्शनलिज्म की तरह काम कर रहा है, लाइक फंक्शन फंक्शन की तरह काम कर रहा है। मतलब बोल सकते हैं ना कि हर किसी का अपना अपना फंक्शन है हमारे सोसाइटी में, हर कोई अपना काम अगर अच्छे से करेंगे तो हमारा जो सोसाइटी का जो सॉलिडारिटी है, तो एकजुट होकर रह सकते हैं, क्लैश नहीं आएगा। तो इनके अनुसार कि समाज में जो चीज़ हो रहा है, अगर औरत को घर पे रहना है तो ये उन, ये समाज के भलाई के लिए अच्छा है। मतलब ये किसी पे कन्फ्लिक्ट थ्योरी पे बिलीव नहीं करते हैं। ये बोलते हैं कि अगर बेटे को बाहर जाना है, दिया जा रहा है तो सही है, बेटी को घर पे रहने दिया जा रहा है तो सही है, ठीक। तो ये किस पे डिवाइड करते हैं, ये ये किस पे बिलीव करते हैं कि जो इक्वालिटी है, इक्वालिटी के जो इक्वालिटी के नाम पे जो हम लोग आवाज़ उठा रहे हैं, ये कन्फ्लिक्ट लेके आएगा, और जो इनइक्वालिटी है हमारे समाज में वो सही है। क्यों, किस लिए सही है? हमारे सोसाइटी के फंक्शन को रन करने के लिए। ये मैन और वुमेन का जो वर्क का डिवीजन है, पता है, मतलब सबको पता है, लगता है कि अरे बाहर से बहुत मेहनत करके आए हैं जो मेल मेंबर होते हैं, पर विमेन का जो होता है उनका वर्किंग आवर उससे ज़्यादा टाइम का होता है। फिर आप सोचेंगे नहीं दोपहर में तो थोड़ी देर आराम कर लेती है मैम, पर नहीं, दोपहर में आराम करने के बाद अगर वो थोड़ा सा वो टाइम ना बचाव जाके आराम करती है, फिर उनके बाद उनका काम होता है। और सबसे वर्स्ट होता है कि थ्री सिक्सटी फाइव डेज़ ही पूरा दिन ही उनका वर्किंग आवर रहता है, उनको नेशनल हॉलीडे भी नहीं मिलता है, कोई सैटरडे संडे कोई छुट्टी नहीं मिलता है। पर मेल मेंबर को तो मिल जाता है छुट्टी, और छुट्टी के दिन तो छोड़िए, वो तो आराम कर रहे होते हैं, आराम से मैच देख रहे होते हैं, कार्ट न्यूज़ देख रहे होते हैं, कार्टून तो नहीं देखेंगे <laughs> पर उनकी जो वो और बहुत आराम से ऑर्डर कर देते हैं कि आज छुट्टी है तो आज घर पे कुछ अच्छा बनना चाहिए, तो उस दिन उनको और काम मिल जाता है, तो उनका छुट्टी तो ख़त्म। तो ज़्यादा जो वर्क का डिवीज़न होता है ये विमेन पे ज़्यादा होता है। उसके बाद आता है हमारा सेकंड टॉपिक जो है कि विमेन को हो जाता है प्राइमरी समझा जाता है कि जो उनका काम है, मतलब क्यों लड़कियों का लाइफ ज़्यादा बदल जाता है, लड़की क्यों शादी के बाद अपना बहुत सारा करियर को ड्रॉप कर देती है, क्यों ड्रॉप कर देती है? क्योंकि उनको पता है कि जो लड़ बच्चे का जो बच्चे का जो नर्चरिंग का काम है वो किन के सर पे आना है, उन्हीं के सर पे आना है। वो प्रेगनेंसी को पोस्टपोन अगर करना चाहती है तो कर सकती है, वो कर वो मतलब प्रेगनेंसी को पोस्टपोन कर रही है तो लड़कों पे ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ता है।
क्योंकि लड़के तो बोल देते तुम्हारा ड्यूटी है, बच्चों को संभालना तुम्हारा ड्यूटी है, तो उनके लाइफ पे ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ता, तो वो पोस्टपोन नहीं करना चाहेंगे। मतलब वो ठीक है, अगर घर पे उनकी मम्मी पे प्रेशर है कि एक मेरे को पोता पोती खिलाने के लिए चाहिए तो ठीक है चलो, पर ज़्यादा इम्पैक्ट किनके लाइफ में पड़ता है, उनकी जो बहू है उनके लाइफ में पड़ता है, क्योंकि उनका लाइफ चेंज हो जाता है। क्योंकि हमारे समाज ना आधा से ज़्यादा जो बर्डन है नर्चरिंग का, केयरिंग का, किस पे डाल के रखे हैं, कि हमारी लड़कियों पे डाल के रखे हैं, मतलब मदर पे डाल के रखे हैं। जैसे बोल सकते हैं कि हम पिछले भी वीडियोस में एग्जांपल दिए थे कि घर बच्चे को किसी को भी आप देख रहे हैं कि अगर वो पॉटी वगैरह कर रखा है तो हम लोग किसको बोलेंगे, मम्मी को बुलाते हैं, ना ही कि उसके पापा को बुलाते हैं कि जो आपका बेटा है या बेटी है, बच्चे हैं, उनको साफ़ कीजिए। क्योंकि पता है ना काम बेटा बेटी है किसका, वो बच्चा है किसका, दोनों का है, पर हम लोग बोलेंगे किसको, मदर को, क्योंकि पत, ये हम लोग ही बोलेंगे, हम हम लोग सबको ही बता रहे हैं, क्योंकि हमारे अंदर खुद इनबिल्ट कुछ कुछ कर चुका गया है जो निकलना मुश्किल है, पर हाँ चाहेंगे तो निकल सकता है। उसके बाद हमारा आता है थर्ड पॉइंट, जो जो हस्बैंड वाइफ जो होता है ना, एक दूसरे को म्यूचुअली हेल्प कर रहा होता है। मतलब बोलने का मतलब है कि हस्बैंड बाहर काम कर रहा है, क्योंकि हम लोग कौन सा थ्योरी पढ़ रहे हैं, फंक्शनलिज्म पढ़ रहे हैं ना, तो फंक्शनलिज्म में क्या बोलते हैं कि हस्बैंड वाइफ कोई वर्क डिवीजन नहीं है, कोई बड़ा छोटा का बात नहीं है, सही है। अगर तो अगर वाइफ घर पे काम कर रही है तो हस्बैंड पैसा कमा के भी तो ला रहे हैं, और वाइफ का भी, वाइफ अपना काम ढंग से कर रही है, खाना वाना बना रही है, तो वो हस्बैंड अच्छे से टाइम से खाना खा के जा पा रहे हैं, और वाइफ खाना तब भी बना पा रही है जब हस्बैंड बाहर से काम पैसा लेके आ रहे हैं। तो ये जो दोनों अपना अपना काम कर रहे हैं, तो ये ज़रूरी है हमारी सोसाइटी को शांति से रन करने के लिए। तो इस थ्योरी पे वो बिलीव करते हैं। टैलकट पार्सन जो है फंक्शनलिस्ट है, वो बोलते हैं कि जो सोशलाइजेशन का जो बेसिक एजेंट है वो हमारे फैमिली के एक एक मेंबर पे डिपेंड करता है। जो हमारा फैमिली जो है, मतलब सबसे पहले जो है प्राइमरी सोशलाइजेशन जो हम पढ़े थे, प्राइमरी सोशलाइजेशन जो स्टार्ट होता है वो हमारे फैमिली से स्टार्ट होता है। मतलब छोटा छोटा बात, जो सबसे बेसिक चीज़ जो हम सीख रहे होते हैं वो अपने फैमिली से सीखते हैं, उसके बाद स्कूल से, उसके बाद हमारे जो क्लोज फ्रेंड्स होते हैं उससे सीखते हैं, उसके बाद टीचर से, और उसके बाद आप जहाँ जहाँ जा रहे होते हैं आपका एक छोटा छोटा फैमिली बन रहा होता है, उससे आप सीखते चले जाते हैं। तो डिपेंड करता है, जो वो बेसिक एजेंट की तरह काम करता है। इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए न्यूक्लियर फैमिली बेस्ट होता है। न्यूक्लियर फैमिली क्या होता है, एक मम्मी, एक पापा और बच्चा, ठीक। और जॉइंट फैमिली क्या हो जाता है, थोड़ा जब एक दो जनरेशन रहते हैं और दो जनरेशन के उसके सिबलिंग्स भी होते हैं, जैसे कि आपके दादा दादी रह रहे हैं, दादा दादी के साथ आपके चाचा चाची भी रह रहे हैं, तो ये बड़ा फैमिली हो जाता है, जिसको हम जिसको हम कौन सा फैमिली बोलते हैं, न्यूक्लियर फैमिली, जॉइंट फैमिली कहते हैं। हाँ, कुछ कुछ वर्ड कभी कभी ना ब्लैंक हो जाता है दिमाग से।
न्यूक्लियर फैमिली इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए बेस्ट है। इंडस्ट्रियलाइजेशन क्या हुआ था, हम लोग नहीं पढ़े ना अभी, बी ओ सी सी नहीं, सोशियोलॉजी का बुक कभी कवर नहीं किया ना, स्टार्ट करेंगे ना तो उसमें इंडस्ट्रियलाइजेशन कैसे कैसे हमारा सोसाइटी सोशल सोशियोलॉजी कैसे इवॉल्व हुआ ये सब्जेक्ट, इसमें हम लोग समझेंगे कि इंडस्ट्रियलाइजेशन का प्रोसेस क्या रहा है। तो इंडस्ट्री एग्जांपल समझ लीजिए, जब इंडस्ट्री का ग्रो ज़्यादा होने लगा ना, जो चीज़ घर पे बना बना करता था अब वो घर पे ना बन के वो प्रोडक्ट बाहर किसी फैक्ट्री में बन रहा है, और इस इस ट्रेंड का जो जब ग्रो ज़्यादा हुआ ना तो इस प्रोसेस उस, उस टाइम पीरियड को हम इंडस्ट्रियलाइजेशन बोले। तो इंडस्ट्री का ग्रो तो ज़्यादा हो ही रहा है, लोग बाहर चले जाते हैं कमाने के लिए, अब घर पर तो बनाते नहीं हैं, वो बाहर जाते हैं, किसी एक जगह पर उनको जाना पड़ता है, तो अपने फैमिली को लेके जाते हैं, सबको लेके तो नहीं जा सकते हैं, तो अपनी वाइफ को लेके जाते हैं, और वाइफ को लेके जा रहे हैं तो बच्चा कहाँ रहेगा, बच्चे को भी लेके जाते हैं। तो इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए जो न्यूक्लियर फैमिली होता है वो बेस्ट काम करता है अकॉर्डिंग टू फंक्शनलिस्ट। वाइफ जो होती है रिस्पॉन्सिबल होती है चाइल्ड रेयरिंग के लिए, ठीक है, पर हस्बैंड और वो अगर थोड़ा भी मतलब अपने हक के लिए आवाज़ उठाती है ना, तो ये वाइफ के सॉरी हस्बैंड के स्टेटस के लिए थ्रेटन की तरह है, मतलब वो उनको फिर डर हो जाएगा, फिर वो जो जो का जो घर अच्छे से रन कर रहा था उसमें स्टेबिलिटी मेंटेन नहीं किया जा पाएगा, मतलब इनस्टेबिलिटी आ जाएगा, जो हम बोले ना फंग, जो सोसाइटी को सोसाइटी की सॉलिडारिटी को ब्रेक कर दिया जाएगा, प्रॉब्लम आ जाएगा, जब कन्फ्लिक्ट यहाँ पे आ जाएगा, जब इक्वालिटी का बात चलने लगेगा कि क्यों आप ही क्यों बाहर का काम करेंगे, हम क्यों नहीं कर सकते, क्यों आप घर का काम क्यों नहीं कर सकते हैं, हम क्यों नहीं बाहर जाके अर्न कर सकते हैं, जब हम मेरे पापा मम्मी भी मेरे को इतना पढ़ाए हैं तो हम बाहर क्यों नहीं चले जा सकते हैं। तो जब ये बात आ जाता है ना, तब यहाँ पे आता है कन्फ्लिक्ट। तो इसलिए कहते हैं फंक्शनलिस्ट ये बोलते हैं कि जो वाइफ है रिस्पॉन्सिबल होती है चाइल्ड रेयरिंग के लिए, अगर वो अपना आवाज़ उठाती हैं तो यहाँ पे जो हस्बैंड का स्टेटस है उसको थ्रेटन थ्रेटन में आ सकता है। ये क्रिटिसाइज़ किया जाता है फेमिनिस्ट के ऊपर, ये जो सारा थ्योरी जो है, ये फंक्शनलिज्म का जो थ्योरी है ये फेमिनिस्ट नहीं उसको एक्सेप्ट करते हैं, उनको हाईली क्रिटिसाइज़ करते हैं कि एकदम गलत बात है, ऐसा नहीं होता कि क्योंकि ये फंक्शनलिज्म के नाम पे बहुत लोग बहुत सारा वायलेंस भी सफ़र कर रही होती है और बहुत उनके साथ बुरा व्यवहार भी हो रहा होता है, तो आवाज़ उठाना ज़रूरी है। इस सोसाइटी को रन करने के लिए वायलेंस अपने आप पे सहना सही नहीं है, ठीक। ये देखिए यहाँ पे लव पीस एंड कॉपरेशन, ये भी फैमिली है, ये भी फैमिली है, ये फैमिली का, ये भी फैमिली का एक साइड है, लेफ्ट साइड में जो दिया हुआ, और कन्फ्लिक्ट वायलेंस एंड नेगोशिएशन ये भी एक फैमिली का एक साइड है जहाँ पे झगड़ा वगड़ा हो रहा होता है, कन्फ्लिक्ट हो रहा होता है। और कर, मतलब बहुत बार होता है कि हस्बैंड वाइफ पे हाथ उठा देते हैं जब वो एकदम आपा के बाहर हो जाते हैं, उठा ही देते हैं, और कभी-कभी तो सबॉर्डिनेट मान के उठा देते हैं कि मतलब बाहर का गुस्सा घर पे निकाल देते हैं और फिर सहना पड़ जाता है। देखिए दो ही हुआ, पता नहीं टाइम शायद ज़्यादा लग गया होगा, टाइम ज़्यादा हो गया है। इसके बाद से जो टॉपिक है हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, यहीं तक रहने देते हैं। Thank you, peace.